नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 22 मार्च बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। निजी चिकित्सालयों के विरोध को दरकिनार करते हुए राजस्थान विधानसभा में मंगलवार को राइट टू हेल्थ बिल ध्वनि मत से पारित हो गया। चिकित्सा मंत्री परसादी लाल मीणा ने बिल की विशेषताएं बताई और साफ कहा कि इस बिल से जनता को बहुत फायदा होगा। उधर बिल के विरोध में निजी चिकित्सालयों का सड़क पर प्रदर्शन जारी है। पुलिस ने मंगलवार को फिर चिकित्सालयों पर वाटर कैनिंग से पानी की बौछारें फेंकी। चिकित्सालयों का प्रदर्शन फिलहाल जारी है। निजी चिकित्सालयों का सबसे ज्यादा विरोध इस बात को लेकर है कि सरकार ने बिल में आपातकाल में यानी इमरजेंसी के दौरान निजी अस्पतालों को निःशुल्क इलाज करने के लिए बाध्य किया है। मरीज के पास पैसे नहीं हैं तो भी उसे इलाज के लिए इनकार नहीं किया जा सकता, मगर आपातकाल की परिभाषा को स्पष्ट नहीं किया गया है। राजस्थान कांग्रेस में चल रही बयानबाजी के बीच पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट की ओर से विधायक दल की बैठक बुलाए जाने को लेकर दिए गए बयान पर प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा का भी बयान सामने आया है। प्रदेश कांग्रेस प्रभारी ने कहा है कि विधायक अगर विधायक दल की बैठक करना चाहेंगे तो हम बैठक बुला लेंगे। पीसीसी में मीडिया से बात करते हुए रंधावा ने कहा कि जयपुर दौरे में सोमवार से ही वन टू वन बैठकें ले रहा हूं। मुख्यमंत्री, पीसीसी चीफ और कई मंत्रियों से मेरी बात हुई है। अभी अन्य नेताओं से भी बात करूंगा। अगले कुछ दिन बाद राजस्थान में ही कैंप करूंगा। साथ ही ये भी कहा कि राजस्थान कांग्रेस में कोई गुटबाजी नहीं है। राजस्थान की पहली Vande Bharat express semi high speed train का मार्ग तय हो गया है। रेल मंत्री कार्यालय के मुताबिक ये ट्रेन अजमेर से लेकर दिल्ली तक चलाई जाएगी। इसका सबसे पहला रैक नवरात्रि के शुभ मौके पर शुक्रवार को जयपुर आ जाएगा। इसके बाद अप्रैल से इसे चलाने की तैयारी है। वंदे भारत ट्रेन की गति की अगर बात करें तो 160 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक है। ट्रेन चलते समय शोर ना के बराबर है। अजमेर से दिल्ली के बीच ट्रेन के बेहतर संचालन के लिए उत्तर पश्चिम रेलवे ने ट्रेन के लिए तकनीकी कर्मचारियों को चेन्नई में ट्रेनिंग के लिए भेज दिया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश में निवेश और निर्यात का सर्वश्रेष्ठ माहौल बताते हुए कहा है कि राज्य सरकार की बेहतरीन औद्योगिक नीतियों तथा कार्यक्रमों से राजस्थान में निर्यात एवं निवेश बढ़ा है और वर्ष 2022-23 में पचास हजार करोड़ रुपए का निर्यात सरकार की कुशल प्रबंधन को दर्शाता है। सीएम गहलोत मंगलवार को जोधपुर के बोरानाड़ा में आयोजित राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो के उद्घाटन समारोह को संबोधित कर रहे थे। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा कि भारत और मैक्सिको लोकतांत्रिक मूल्यों में विश्वास रखते हैं। इसके बल पर दोनों देशों के संबंध और घनिष्ठ हुए हैं। उन्होंने सुझाव दिया कि दोनों संसदों को एक दूसरे की श्रेष्ठ परंपराओं और अनुभवों को आपस में साझा करते रहना चाहिए। बिरला ने सोमवार को संसद भवन स्थित अपने कक्ष में भारत मैक्सिको संसदीय मैत्री समूह के अध्यक्ष सल्वाडोर कैरो कैब्रेरा के नेतृत्व में भारत आए मैक्सिको के संसदीय शिष्टमंडल से मुलाकात की। बिरला ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मैक्सिको के राष्ट्रपति ने नए आर्थिक सुधार किए हैं।
गृह मंत्रालय ने मंगलवार को दिल्ली सरकार के बजट को मंजूरी दे दी। सोमवार को सीएम अरविंद केजरीवाल ने केंद्र सरकार पर दिल्ली का बजट रोकने का आरोप लगाया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक गृह मंत्रालय ने दिल्ली सरकार से विज्ञापन समेत तीन मुद्दों पर जवाब मांगा था। इस पर दिल्ली सरकार ने रिप्लाई नहीं किया था, इसलिए बजट अप्रूव नहीं हो सका था। इधर केंद्र से मंजूरी मिलते ही अरविंद केजरीवाल ने विधानसभा में चर्चा के दौरान केंद्र पर आरोप लगाया। उन्होंने कहा, बजट पर केंद्र की आपत्ति असंवैधानिक और निराधार है। देश के पचहत्तर साल के इतिहास में किसी भी सरकार का बजट नहीं रोका गया। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की घोषणा के बाद एक अप्रैल से राजस्थान में बीपीएल और उज्ज्वला गैस कनेक्शनधारी उपभोक्ताओं को पाँच सौ रुपये में सिलेंडर मिलेगा। इसके लिए राजस्थान के खाद्य व नागरिक आपूर्ति विभाग ने केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्रालय के सचिव को पत्र लिखकर तीनों गैस कंपनियों से राज्य में दोनों श्रेणियों के गैस उपभोक्ताओं की जानकारी मांगी है। मंत्रालय से उपभोक्ताओं की संख्या मिलने पर सालाना खर्च का वास्तविक आकलन होगा। राज्य के खाद्य व नागरिक आपूर्ति विभाग के अधिकारियों ने बताया कि केंद्र सरकार राज्य के उज्ज्वला कनेक्शनधारी उपभोक्ताओं को प्रति सिलेंडर दो सौ रुपए की सब्सिडी दे रही है। राजस्थान में अपनी ही पार्टी के खिलाफ अनुशासनहीनता करने वाले तीन मंत्रियों के खिलाफ कार्यवाही नहीं होने से एक बार फिर पायलट गुट के नेता मुखर होने लगे हैं। विधायक मुकेश भाकर ने मंगलवार को विधानसभा के बाहर कहा कि जब एक ही पार्टी में दो तरीके का व्यवहार होने लगेगा तो जनता में गलत मैसेज अच्छा नहीं जाएगा। जब हमने बगावत की तो खामियाजा भी भुगता, कई लोगों को पद गंवाने पड़े। मैंने यूथ कांग्रेस पद गंवाया, पायलट साहब पीसीसी से हटे, सब तरीके की कार्रवाई हुई, लेकिन हमने कभी भी हाईकमान और गांधी परिवार को चैलेंज नहीं किया। जिन लोगों ने अनुशासनहीनता की है, कांग्रेस हाईकमान को नीचा दिखाया है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। राजस्थान में आगामी विधानसभा और लोकसभा चुनाव में पार्टी के परंपरागत वोट बैंक माने जाने वाले एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी में नई लीडरशिप तैयार करने के लिए पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने लीडरशिप डेवलपमेंट मिशन कार्यक्रम शुरू किया है। इस कार्यक्रम का आगाज जयपुर में पार्टी के नेता के राजू और, और कांग्रेस विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजेश लिलोठिया ने लॉन्च किया। कांग्रेस एससी एसटी विभाग के राष्ट्रीय प्रभारी के राजू ने मीडिया से कहा कि देश भर के लोकसभा विधानसभा क्षेत्रों में एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी वर्ग में नई लीडरशिप तैयार करने के लिए इस तरह के कार्यक्रम शुरू किए गए हैं। भरतपुर जिले के कुम्हेर स्थित पशु प्रजनन फार्म बकरी नस्ल के संवर्धन का प्रदेश में अग्रणी केंद्र है। यहाँ मुख्यतः जमुनापरी नस्ल की बकरी और बकरों का उत्पादन कर पशुपालकों को वितरित किया जाता है। इससे पशुपालकों को अतिरिक्त रोजगार एवं आय का साधन उपलब्ध हुआ है। ये फार्म उन्नीस सौ उनसठ तक भरतपुर राज परिवार की ओर से संचालित किया जाता था। तब ये श्री कृष्ण गौशाला के नाम से मशहूर था। अब ये फार्म पशुपालन विभाग के अधीन है। यहाँ हरियाणा नस्ल की उन्नत गौवंश के संवर्धन की योजना का आरंभ हुआ। उसके बाद ये फार्म बकरी पालन का केंद्र बना।
जयपुर में जीएलएन रोड बंद करने को लेकर हाईकोर्ट ने जयपुर पुलिस कमिश्नर और यातायात डीसीपी को कोर्ट में तलब किया है। हाईकोर्ट की एल पीठ में जस्टिस समीन जैन ने स्वप्रेरित प्रसंज्ञान लेते हुए दोनों अफसरों को कोर्ट में तलब कर परीक्षा के दिनों में मुख्य सड़क बंद करने को लेकर नाराजगी जाहिर की है। आखिर हाईकोर्ट की नाराजगी के बाद यातायात पुलिस ने जेएलएन मार्ग पर लगाए गए बैरिकेड्स हटा दिए हैं। मंगलवार दोपहर दो बजे बाद से ही आम लोगों के लिए रास्ता खोल दिया गया है। राजस्थान के सरकारी स्कूलों के पहली से आठवीं तक के बच्चों को अंग्रेजी के साथ गणित में भी दक्ष करने के लिए अब शिक्षा विभाग स्कूलों में संपर्क स्मार्ट शाला कार्यशाला योजना का आगाज करेगा। मंगलवार को इस कार्यक्रम का विधिवत आगाज किया गया। योजना प्रदेश के आठ जिलों में शुरू की गई है। इस स्मार्ट कार्यशाला के जरिए बच्चे खेल खेल में गणित के कठिन फॉर्मूले आसानी से सीख सकेंगे, साथ ही उनकी अंग्रेजी में भी दक्षता आएगी। इस योजना के तहत स्कूली विद्यार्थियों को एक किट भी दी जाएगी, साथ ही टीचर्स को ट्रेनिंग दी जाएगी। पश्चिमी राजस्थान के बाड़मेर जिला का विख्यात है मल्लीनाथ तिलवाड़ा पशु मेला से पशुपालन विभाग को अब तक करीब सत्रह लाख का राजस्व प्राप्त हुआ है। पशु मेले में अलग अलग पशुओं की प्रतियोगिताओं का भी आयोजन करवाया जा रहा है, जो लोगों में आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। दरअसल तिलवाड़ा में लूणी नदी के तट पर करीब 700 साल पहले रावल मल्लीनाथ जी के संत समागम के साथ श्री रावल मल्लीनाथ पशु मेला का आगाज हुआ था, जिसका क्रम अनवरत जारी है। मल्लीनाथ तिलवाड़ा पशु मेला अधिकारी विनय मोहन खत्री ने बताया कि 18 मार्च से शुरू हुए तिलवाड़ा पशु मेले में अब तक दो हज़ार दो सौ उनहत्तर पशुओं का रजिस्ट्रेशन हुआ है, जिसमें से 1642 घोड़े, 575 ऊंट और बावन बैल व अन्य पशु पहुंच चुके हैं। एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने सहित विभिन्न मांगों को लेकर वकीलों का आंदोलन प्रतापगढ़ में मंगलवार को भी जारी रहा। लगातार इकतीसवें दिन वकीलों ने अदालती कामकाज का बहिष्कार करते हुए धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान अदालत परिसर में पूरी तरह से सन्नाटा पसरा रहा। जिला अभिभाषक संघ के पूर्व अध्यक्ष कमल सिंह गुर्जर ने बताया कि वर्तमान में प्रदेश में वकीलों के ऊपर हमले की घटनाएं लगातार बढ़ रही है। जयपुर में रेड मारकर पुलिस ने विदेशी नस्ल के नौ कुत्तों को छुड़वाया है। आरोपी अवैध रूप से डॉग ब्रीडर का काम कर रहा था। बार बार ब्रीडिंग करवाने से डॉग्स की हालत काफी खराब हो गई थी। इसकी जानकारी पीपल फॉर एनिमल्स के सदस्य मरियम अब हैदरी ने डीसीपी वेस्ट को दी थी। मरियम अबू हैदरी ने बताया कि बिंदायका इलाके में एक व्यक्ति अवैध रूप से डॉग ब्रीडर का काम कर रहा है। उन्होंने बताया कि सभी डॉग्स की हालत बहुत खराब है, कुछ बीमार हैं लेकिन इलाज नहीं करवाया जा रहा। शिकायत मिलने पर डीसीपी वेस्ट वंदिता राणा ने बिंदायका थाना पुलिस को एक्शन लेने के लिए कहा। इस पर बिंदायका थाना पुलिस ने एनजीओ के साथ मिलकर रेड मारी। नौ विदेशी नस्ल के कुत्तों को मुक्त कराया गया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।